सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप bgmi खेलते हैं और आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ जाती है रिक्वेस्ट टाइम आउट, अगर आपको भी रिक्वेस्ट टाइम आउट की जो प्रॉब्लम आ जाती है, जब आप स्टार्ट पर क्लिक करते हैं, गेम खेल रहे होते हैं, बीच में आपको दिखाता है रिक्वेस्ट टाइम आउट, अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, चलिए जान लेते हैं इसकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जो आपका इंटरनेट है, मोबाइल डाटा, उसको ऑन ऑफ करके देख लेना है। आप wifi से कनेक्टेड हैं तो wifi को एक बार बंद करके फिर से कनेक्ट कर लेना है, या फिर आप किसी का भी हॉटस्पॉट ले सकते हैं। या फिर आप एक काम करिएगा, आपके मोबाइल में होगा एयरप्लेन मोड, जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं, उसको आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद 10 सेकंड तक ऑन रखना है, फिर उसको बंद करना है। इससे आपके नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, इंटरनेट से रिलेटेड, वो सॉल्व हो जाएगी क्योंकि नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे। ये काम करने के बाद एक और काम कर सकते हैं आप, कनेक्टिंग एंड शेयरिंग में आइएगा, सेटिंग के अंदर यहाँ पर आपको प्राइवेट DNS देखने को मिलेगा, इस पर आइएगा। यहाँ पर आपका ऑफ या ऑटो होगा तो आपको प्राइवेट DNS provider पर क्लिक करना है और यहाँ पर ये जो है होस्ट नेम डाल देना है dns.google.com और सेव कर देना है। Then उसके बाद आप बैक आ जाइए। ये काम करने के बाद आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो मेनली कई बार ये प्रॉब्लम आती क्यों है, जब आपके गेम में कोई अपडेट आने वाला होता है तो ये आपको प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आप सीधा डायरेक्टली अपने प्ले स्टोर पर आइएगा, बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया को सर्च करिएगा, यहाँ पर आप चेक करिएगा, अगर आपको अपडेट आ चुका है तो मेक श्योर आप अपडेट कर लें, क्योंकि अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो हो सकता है मे बी टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम आ सकती है। ये काम आपको करके देख लेना है, अपडेट अपने गेम को ज़रूर से रखना है आपको। अपडेट करने के तुरंत बाद आपको आपके मोबाइल का पावर बटन दबाना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रिबूट का ऑप्शन, या आपके मोबाइल में रिस्टार्ट का ऑप्शन भी देखने को मिल सकता है। दोनों में से आप कुछ भी कर सकते हैं। जैसे ही आप रिबूट या रिस्टार्ट कर लेंगे आपका मोबाइल ऑन होगा और फिर आप bgmi को खेलेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। ये काम आप करके देख सकते हैं गाइज। सो गाइज, ये काम आपको कर लेने हैं। और एक और बात मैं आपको बता दूं, आप जाते हैं जब अपने प्ले स्टोर पर, आपको देखना है अगर आपको अपडेट नहीं आया है तो आपको अपडेट की वेट करनी है। जैसे ही अपडेट आ जाएगा तो न्यू अपडेट के अंदर आपकी ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर दी जाएगी, सिर्फ आपको वेट ही करना होगा। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, वैसे तो मैंने आपको बता दिया इसका प्रॉपर सोल्यूशन, अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन हो आपके माइंड में तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोई और सोल्यूशन भी आपको बताऊंगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।